स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों mutual funds के अंदर वैसे तो आपको बहुत सारे plan मिल जाते हैं, लेकिन अगर आप एक सही plan में सही टाइम पर पैसे को निवेश कर देते हैं तभी आप अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाते हैं। लगातार निफ्टी अपने हायर लेवल टच कर रही है और सारे ही म्यूचुअल फंड plan का रिटर्न भी अपने टॉप लेवल पर है। लेकिन यहाँ से अगर हम mutual funds में कम पैसे लमसम निवेश करते हैं तो क्या हम आज भी अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं या फिर हमें अभी वेट करना चाहिए? क्योंकि mutual funds के अंदर आपको बहुत सारे plan मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम पिछले दो तीन साल की बात करें तो कुछ सेक्टर वाइज mutual funds ने हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का दिया है और अभी भी आपको कुछ सेक्टर वाइज mutual funds ऐसे मिल जाते हैं जहां पर आप अपने पैसे को निवेश करके अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाते हैं। वैसे जिस सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का ज़्यादातर फोकस होता है उस सेक्टर के अंदर हमें एक शानदार ग्रोथ मिल जाती है। और अगर हम अभी करंट की बात करें तो गवर्नमेंट का फोकस ज़्यादातर इंफ्रा सेक्टर, एनर्जी सेक्टर और पावर सेक्टर के अंदर है। लेकिन दोस्तों इन्हीं तीनों सेक्टर के अंदर अगर हम दो साल की बात करें तो हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का मिला है। लेकिन क्या हमें अभी भी म्यूचुअल फंड plan के अंदर लमसम पैसे को निवेश करना चाहिए जब इन फंडों ने अब तक रिटर्न एक साल में काफ़ी ज़बरदस्त हमें दिया है? लेकिन यहाँ से अगर इन फंड में कोई करेक्शन आता है तो उसके बाद ये फंड कैसे रिकवर करते हैं, यानी कितना टाइम उसे रिकवरी में लगता है। क्योंकि आपने देखा होगा 2020 के अंदर कोरोना लॉकडाउन में एक बड़ा करेक्शन था स्टॉक मार्केट में। यहाँ पर करीब 16 से 17% का एक बड़ा करेक्शन था, लेकिन उस 16-17% करेक्शन को स्टॉक मार्केट ने काफ़ी जल्दी रिकवर किया और पिछले चार साल में मार्केट ने अपने हायर लेवल टच किया है। इसमें सबसे अच्छा रिटर्न हमें मिला है स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनी में। लेकिन अगर हमें अभी पैसे को निवेश करना है तो हम किस फंड में पैसे को निवेश करें, लार्ज कैप फंड में, स्मॉल कैप फंड में, मिड कैप फंड में, या फिर हम निवेश करें एक सेक्टर वाइज म्यूचुअल फंड में। अब दोस्तों सेक्टर वाइज म्यूचुअल funds में निवेश करने के कुछ फायदे भी होते हैं और कुछ नुकसान भी होते हैं। फायदा आपको ये मिलता है कि सेक्टर वाइज म्यूचुअल funds में अगर गवर्नमेंट का फोकस है और एक पोटेंशियल ग्रोथ है या फिर सरकार का भी फोकस है तो सेक्टर वाइज म्यूचुअल फंड से हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल जाती है। लेकिन नेगेटिव इंपैक्ट ये होता है कि मार्केट में अगर कोई करेक्शन आता है और पर्टिकुलर उस सेक्टर के अंदर कोई बैड न्यूज़ होती है तो यहाँ पर एक बड़ा करेक्शन भी हमें देखने के लिए मिल जाता है, या फिर लगातार हमें छः सात महीने तक कोई भी रिटर्न नहीं मिल पाता है। जैसे आपने देखा होगा IT sector के अंदर पिछले कुछ टाइम से लगातार कोई ज़्यादा अच्छी ग्रोथ नहीं थी। इसी तरह अगर हम अभी सबसे अच्छी ग्रोथ की बात करें तो केमिकल सेक्टर और एनर्जी सेक्टर के अंदर काफ़ी शानदार ग्रोथ है। दोस्तों ऐसा ही एसबीआई का ये फंड है एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड जो अभी जल्दी में आया है, लेकिन इस plan के अंदर हम एक बेहतरीन ग्रोथ पा सकते हैं और इसके बेंचमार्क का जो इंडेक्स का रिटर्न है उतना ही रिटर्न अगर हमें मिल जाता है तब भी हम एक शानदार फंड बना सकते हैं। दोस्तों हम जिस फंड की बात कर रहे हैं यह है एसबीआई का energy fund direct plan growth. दोस्तों एनर्जी सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का फोकस होने की वजह से लगातार एसबीआई के इस फंड ने हमें जबरदस्त रिटर्न दिया है। अभी दोस्तों अगर हम इस फंड की बात करें तो ये मार्च के महीने में फंड आया था एनएफओ इसका, और तब से लेकर अब तक लगातार इस फंड ने 16.18% का रिटर्न दिया है। लेकिन दोस्तों अगर हम पिछले एक साल की भी बात कर लें तो रिटर्न 7.39% से ज़्यादा है।
लेकिन दोस्तों SBI ENERGY fund के अंदर रिटर्न तो अभी 16% है, लेकिन इसके बेंचमार्क इंडेक्स का रिटर्न हमें काफ़ी ज़बरदस्त मिला है। यही वजह है कि यहाँ पर हम कुल मिलाकर नवासी हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और 24% का रिटर्न अगर हमें मिल जाता है इस एनर्जी फंड के अंदर। और दोस्तों यहाँ पर हमारा जो टारगेट है पैसे को निवेश करने का, अगर हम उसे स्टार्टिंग छः साल के लिए रखते हैं तो छः साल में इस नवासी हज़ार रुपये की वैल्यू तीन लाख तेईस हज़ार की होगी और रिटर्न होगा दो लाख चौंतीस हज़ार का। लेकिन अगर हम पैसे को निवेश करते हैं बारह साल के लिए तो नवासी हज़ार से हम कुल ग्यारह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे दस लाख सतासी हज़ार रिटर्न के साथ। लेकिन दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं अट्ठारह साल के लिए तो नवासी हज़ार रुपये की वैल्यू बयालीस लाख पचहत्तर हज़ार रुपये होगी और रिटर्न होगा इकतालीस लाख छियासी हज़ार का। दोस्तों अगर हम चौबीस साल की बात करते हैं तो नवासी हज़ार रुपये निवेश करके हम एक करोड़ पचपन लाख रुपए का निवेश करेंगे, एक करोड़ चौवन लाख रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम निवेश करते हैं यहाँ पर तीस साल के लिए तो दोस्तों इस नवासी हज़ार रुपये से हम पाँच करोड़ चौंसठ लाख रुपए का फंड बनाएंगे, इसमें पाँच करोड़ चौंसठ लाख रुपए का रिटर्न हमें मिल सकता है। लेकिन दोस्तों किसी भी म्यूचुअल फंड plan के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट होता है फंड की होल्डिंग, क्योंकि ये एनर्जी सेक्टर का फंड है तो यहाँ पर जितने भी पोर्टफोलियो में कंपनीज हैं वो एनर्जी सेक्टर की कंपनी शामिल है। इसमें दोस्तों होल्डिंग में अगर हम 25 कंपनी की बात करें तो ये बेहतरीन एनर्जी सेक्टर की कंपनी है। इसमें टॉप होल्डिंग में Reliance Industry, NTPC, Bharat Petroleum, Coal India, Petronet LNG, Power Grid Corporation, Indian Oil Corporation, Hitachi Energy, Torrent Power, Thermax, यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर ये ऐसी कंपनी है जिनके अंदर लगातार हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिली है और अभी भी हमारे पास एक मौका बनता है पैसे को निवेश करके यहाँ पर एक अच्छा रिटर्न पाने का। दोस्तों फंड के एनएवी नेट एसेट वैल्यू का प्राइस ग्यारह रुपये बासठ पैसे है, यानी कि आप जो भी पैसा निवेश करते हैं और जो भी करंट एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती है। फंड साइज की बात करें तो नौ हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ रुपए लोगों ने इस plan के अंदर निवेश किए हुए हैं, जबकि इस फंड में आप लमसम में पाँच हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं और एसआईपी के थ्रू यहाँ पर आप पाँच सौ रुपये तक निवेश कर सकते हैं। होल्डिंग एनालिस्ट की बात करें तो इक्विटी के अंदर 93%, कैश में 5.4% और डेट फंड में 1.5% पैसे को यूज किया गया है। दोस्तों अगर हम सेक्टर वाइज बात करें तो सबसे ज़्यादा पैसा एनर्जी सेक्टर के अंदर ही निवेश किया गया है, 78%, कैपिटल गुड्स के अंदर 14% और अदर सेक्टर की कंपनीज में फंड का 6.4% पैसा यूज किया गया है। जबकि दोस्तों फंड का एक्सपेंस रेशियो खर्चा 0.57 है और एग्जिट लोड 1% है अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तब। और दोस्तों mutual funds में एलटीसीजी टैक्स होता है 10%, अगर आपको एक लाख से ज़्यादा प्रॉफिट होता है एक साल के अंदर तब, और रिटर्न पर 15% का टैक्स होता है एक साल से पहले। दोस्तों एस बी आई एम सी की हम बात करते हैं तो इस एएमसी की टोटल एसेट के हिसाब से रैंक नंबर वन है। नौ लाख इक्यासी हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है और उन्नीस सौ सतासी में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों एसबीआई की इस एनर्जी फंड के अंदर अगर हम लमसम एट्टी नाइन थाउजेंड यानी कि नवासी हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और हमारा टारगेट आठ दस साल पैसे निवेश करने का है तो यहाँ से हम एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।